एक और जंग है जो फिलहाल उत्तर प्रदेश में चल रही है, उसकी बात अब कर लेते हैं। क्योंकि उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव होने हैं, जिसकी तैयारियां बीजेपी कर रही है, समाजवादी पार्टी भी कर रही है। यूपी के cm yogi adityanath थोड़ी ही देर में दिल्ली पहुंचने वाले हैं, जहां वो यूपी विधानसभा चुनावों को लेकर बड़ी बैठक करेंगे। योगी बीजेपी अध्यक्ष jp nadda से मिलेंगे। इस दौरान यूपी के दोनों डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक के अलावा यूपी बीजेपी अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी और यूपी बीजेपी के संगठन महामंत्री धर्मपाल मौजूद रहेंगे। एक दो दिन के अंदर महाराष्ट्र और झारखंड में विधानसभा चुनावों के साथ साथ उपचुनावों की तारीखों का ऐलान भी हो सकता है और इसे देखते हुए बीजेपी ने दिल्ली का आज का ये मंथन काफी अहम है। चूंकि समाजवादी पार्टी पहले ही छह सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी है, ऐसे में क्या उम्मीदवारों के नामों को फाइनल किया जाएगा इस बैठक में, इस पर सभी की निगाहें बनी हुई हैं।
बहुत बड़े वोटों से जीतेंगे और एक इतिहास बनेगा और ऐसा इतिहास बनेगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार की सफाया का रास्ता वहीं से शुरू होगा, मिल्कीपुर से। और आते आते 27 में भारतीय जनता पार्टी 50 सीट नहीं पाएगी, 403 में 50 सीट नहीं पाएगी। अगर 50 सीट पा जाएगी, आज की तारीख ले लो, आज की महत्वपूर्ण तारीख है, अगर 50 सीट पा जाएगी भारतीय जनता पार्टी तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा।
देखिए, समाजवादी पार्टी ने मिल्कीपुर से अवधेश प्रसाद के बेटे को ही चुनावी मैदान में उतारा है। वो अपनी जीत का दम जरूर भर रहे हैं, लेकिन अवधेश जी, यहां सवाल यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो लोकसभा चुनावों में उससे गलतियां हुई, खासकर उम्मीदवारों के चयन में, जातियों के समीकरण को सेट करने में, क्या उससे कोई सबक लेते हुए कोई विनिंग फॉर्मूला जो है वो बीजेपी निकालेगी और उम्मीदवारों के चयन में इस बातों की ध्यान रखी जाएगी?
अगर उम्मीदवारों की केवल भूल की बात है, गलतियों की, तो वो तो दिखाई देगा उम्मीदवार आप किसको बनाते हैं, उसके बाद उस पर प्रतिक्रिया होगी। लेकिन इस समय जो तथाकथित जिनको अयोध्या का राजा बन गया है, वो राजा जिस प्रकार से भाषण दे रहे थे, मैं सोचूंगा आप लोग india tv जरूर बचा के रखना कि 50 सीट अगर बीजेपी आ गई तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। और जरूर उनसे पूछा जाना चाहिए कि अब आपका क्या कहना है कि एक व्यक्ति को इतना फुला दी ऐ?
आप तो अवधेश जी को बहुत सीरियसली ले रहे हैं, बहुत सीरियसली ले।
नहीं लेना पड़ेगा ना, जब इस प्रकार की भाषा बोलते हैं तो जरा टीवी पर आके बोल रहे हैं तो उनको तो समझना पड़ेगा। हम तो सीरियसली लेंगे क्योंकि उनके आधार पर राहुल गांधी जी जगह जगह बोल रहे हैं कि हमने अयोध्या के विचार को हरा दिया है, वो उनका कैंडिडेट नहीं होते हुए, और इनकी जगह जगह अभी तो कुछ दिन पहले हम लोग यहीं थे जब इनको मुंबई ले जाया गया था, मुसलमानों के बीच की बैठक में ये हीरो बन के बैठे हुए थे, जगह जगह इनको ले जाया जा रहा है। तो इस समय तो ये कुछ भी बोल सकते हैं, हालांकि ये मोहित खान के बारे में कुछ नहीं बोलते हैं। देखिए ये जो चुनाव है उसको हमने ये देखा है कि भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव से सेटबैक में, आघात में तो थी कुछ समय तक, लेकिन धीरे धीरे जो मुख्यमंत्री का तेवर है, जो अन्य नेताओं का तेवर है, उसको हमने फिर पुरानी अवस्था में लौटते हुए देखा है। फिर बैठ के करते हुए, समीक्षा करते हुए, और मुझे बताया गया कि नीचे स्तर पर भी समीक्षा हुई है, कितनी हुई है, कैसी हुई है, वो जानकारी डिटेल नहीं है, कहाँ कहाँ कैसे हारे, क्या समस्याएं थी, वो वो चीजें अगर वो वो रिपोर्टें सब आई हैं ऊपर तो निश्चित रूप से उस पर बैठ के हो रही होंगी, उसमें सुधार भी होंगे। और जो कुछ हम देख रहे थे कि ऊपर के दो तीन नेताओं के बीच खासकर सरकार में जो बयान आ रहे थे वो भी स्वर मध्यम पड़े हैं, मिले जुले स्वर आ रहे हैं। तो पहले तो आवश्यकता ये होती है कि किसी भी पराजय के बाद जो लीडरशिप है उसका मन मिले, उसके विचार मिले, उसके कदम भी मिलने चाहिए। तो कम से कम अगर वो वो जो स्वर थे इधर उधर के वो रुके हैं। दूसरा है कि जो बीजेपी का मूल था हिंदुत्व का, उस पर प्रखरता देखी है। और yogi adityanath जी का भी मैंने देखा है कि वो जा करके जैसे स्वयं हम अगुवाई कर रहे हैं, और मिल्कीपुर स्वयं तीन तीन बार तो इस बीच में हम ही लोग चर्चा कर चुके हैं, वो गए हैं और अपने हाथों में लिया है, तो निश्चित रूप से इस सब का असर होगा। और सबसे जो बड़ी बात हुई है कि पूरे देश में जो हिंदुत्व के हृदय में लिए हुए लोग हैं, जो अयोध्या के प्रति उस प्रकार से भावना रखते हैं, उन सबको एक टीस पैदा हुई कि जब बीजेपी से हमारा कोई प्रॉब्लम होगा तो होगा, उसके कारण जो हो सो हो, लेकिन ये जो हो गया है ये बहुत बड़ी गलती है, इसलिए अगले चुनाव में दिखा देना है।
जी।
और उसका कुछ असर हमने हरियाणा में देखा है कि कांग्रेस के मुंह से जीत छीन के आ गई है।
ठीक है
तो उत्तर प्रदेश में लोग ऐसा नहीं सोच रहे होंगे, लोग जाके नहीं करेंगे, ये मेरे ध्यान में नहीं आया है। बाकी जो आपने कहा बीजेपी ने बहुत सारी गलतियां की, जो मेजर सबसे बड़ी गलती थी वो ये थी कि योगी जी के अभी तक के शासनकाल में और केंद्र के भी शासनकाल में जो कार्यकर्ता थे, जो निष्ठावान लोग थे, जो पार्टी में हो पार्टी के बाहर अलग अलग मंचों से काम कर रहे हैं, उन सब की अनदेखी हुई, उन सब के छोटे छोटे काम नहीं हुए, तो वो वो सब चीजें उसमें उसमें मायने रखी है।
ठीक, बिल्कुल अवधेश जी, अब जब पत्ते खुलेंगे, उम्मीदवारों की लिस्ट आएगी, तब समझ में आएगा कि बीजेपी ने कितना सबक लिया है, बीजेपी ने क्या बदलाव किया है। अखिलेश यादव तो अपनी पावर दिखा रहे हैं, शक्ति प्रदर्शन भी कर रहे हैं, हालांकि उनके गठबंधन में कितनी सीटें वो कांग्रेस को देंगे ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाया।